नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. 6 तारीख की शाम को मोहम्मद मुइज़्ज़ू यानी कि maldives के प्रेसिडेंट वो भारत आते हैं चार दिनों के ऑफिशियल विजिट पे, और आज हम 10 अक्टूबर को है, आज उनके यहाँ से रवानगी है। नॉर्मली जियोपॉलिटिक्स में ये माना जाता है कि अगर किसी भी देश के हेड ऑफ स्टेट चार या पाँच दिनों के ऑफिशियल विजिट पे आते हैं तो वो विजिट उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। अगर हम बात करें बीते एक सालों में तो भारत और maldives के बीच के जो संबंध है इसमें हमें काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिले, जहां पे अगर हम खास करके बात करें तो शुरुआत के चार पाँच महीने बेहद ख़राब थे, या तो हम ये कह लें कि भारत और maldives के रिलेशन अपने रॉक बॉटम पे थे, तब भी हम गलत नहीं रहेंगे। इसके पीछे का वजह क्या था, तो अगर हम बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहें तो पिछले साल के नवंबर के महीने से maldives को संभालते हैं मोहम्मद मुइज़्ज़ू। तो जब वो इलेक्शन कैंपेन कर रहे थे तो उनके इलेक्शन कैंपेन को चाइना भर भर के फंड कर रहा था, और जैसा कि हमें पता है कि भारत और चाइना के बीच में संबंध खराब है, तो अगर किसी भी तरीके से चाइना मोहम्मद मुइज़्ज़ू को फंड कर रहा था तो वो यही चाहता कि जो भी हमारे प्रेजेंस है maldives में वहाँ से ख़त्म किया जाए। एग्जैक्टली होता भी कुछ ऐसा ही है। Bharat as an goodwill gesture Maldives को कुछ दो या तीन ध्रुव हेलीकॉप्टर दिए थे। ध्रुव हेलीकॉप्टर का जो मेजरली इस्तेमाल होता है वो डिज़ास्टर मैनेजमेंट के टाइम पे होता है, और उसको ऑपरेट करने के लिए लगभग वहाँ पे हमारे नब्बे टेक्नीशियंस थे। उन सभी टेक्नीशियंस के बारे में इनडायरेक्टली डायरेक्टली कुछ इस तरीके से प्रमोशन किया गया कि वो टेक्नीशियंस कम है और भारत के जो इंटेलिजेंस है उनके वो ऑफिसर्स या उनके वो मेंबर्स हैं। तो लमसम यहाँ पे कहने का मतलब है कि maldives का ये डिमांड था कि किसी भी तरीके से उनके देश में कोई भी फॉरेन सोल्जर्स नहीं होने चाहिए। एज अ रिजल्ट भारत भी यही करते हैं कि वो अपने सारे सोल्जर्स को वापस वहाँ से बुला लेते हैं। उसके जस्ट लगभग तीन चार दिनों के बाद ये मालूम पड़ता है कि maldives को जो ध्रुव हेलीकॉप्टर दिया गया था उस हेलीकॉप्टर को उड़ाने के लायक उनके पास एक भी पायलट नहीं है। खैर ये तो रही पुरानी बात, लेकिन उस वक्त भी जो भारत के पॉलिटिशियंस थे या ब्यूरोक्रेट्स थे वो बहुत ही सोच समझ के अपनी बातों का चुनाव कर रहे थे। उसी बीच मोहम्मद मुइज़्ज़ू के भी कुछ तेवर इस तरीके से थे जैसे कि वो कुछ रिबेलियस या भारत से वो कन्फ्रंट करना चाहते हैं। अगर चाइना आपको फंड किया या तो अगर चाइना चाहता है कि आप अपने देश के Prime Minister या प्रेसिडेंट बने तो चाइना का भी अपना इंटरेस्ट होता है। ये हमारे सामने maldives का मैप है। maldives के बारे में कहा जाता है कि ये कॉम्बिनेशन ऑफ 1192 आइलैंड्स है, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि आउट ऑफ दिस नंबर 186 या 187 आइलैंड्स पे ही सिर्फ रहा जा सकता है। तो कहने का मतलब है कि इनके पास पर्याप्त ज़मीन नहीं है जिस ज़मीन का इस्तेमाल करके ये कुछ भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करे या किसी भी तरीके से सेल्फ इंडिपेंडेंट होने के बारे में सोचें। यहाँ पे मैं कनेक्ट करना चाहूँगा भारत के बारे में कि हमारे पास सफिशेंट लोग हैं, ज़मीन काफ़ी है। एक चीज़ जो काफ़ी बुरा लगता है देख के वो ये लगता है कि जिस तरीके से स्किल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करना चाहिए वो कंप्लीट तरीके से मिसिंग है। तो अगर किसी भी तरीके से भारत के सेंटर और स्टेट्स मिल के अगर स्किल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करेंगे तो आने वाले 20 आने वाले 20 सालों में डेफिनेटली India एक ग्लोबल सुपर पावर निकल के आएगा। वापस आते हैं maldives में। अगर आप बात कर ले श्रीलंका के बारे में या maldives के बारे में या बहुत हद तक अगर हम बात कर ले बांग्लादेश के बारे में, तो ये कुछ वैसे देश हैं जो सिर्फ और सिर्फ इनका जो जियो स्ट्रैटेजिक लोकेशन है, इंपॉर्टेंस है, उसके वजह से ही इनका डिमांड मार्केट में है। नहीं तो वैसा कुछ भी नहीं है श्रीलंका के पास कि लोग इसको इतना मतलब मान मनोबल करें या maldives को इतना मान मनोबल किया जाए या उनके देश में इतने बढ़ चढ़ कर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया जाए। जब pmmodi और maldives के प्रेसिडेंट मोहम्मद मुइज़्ज़ू मिलते हैं तो हम लोगों ने एक ज्वाइंट स्टेटमेंट रिलीज किया जहां पे भारत अपने फर्स्ट रिस्पॉन्डर पॉलिसी के बारे में वो बात करते हैं। फर्स्ट रिस्पॉन्डर पॉलिसी क्या है? तो जो हमारे आसपास के देश हैं, अगर उनके ऊपर किसी भी तरीके से अगर कोई मुसीबत आएगा तो भारत कोशिश करता है कि किसी भी तरीके से जब उनके ऊपर मुसीबत आए तो सबसे पहला जो रिस्पॉन्स करने वाला देश रहे वो हम रहें और बढ़ चढ़ कर हम उसको मदद करें और मदद पहुंचाएं। उसके बाद अगर आप बात करें भारत और maldives के बारे में भी, तो नॉर्मली भारत maldives को काफ़ी मदद करता हुआ आया है। यहाँ पे maldives और भारत दोनों के अपने म्यूचुअल बेनिफिट्स हैं। एक तो maldives का अपना ज्योग्राफिकल लोकेशन या जियो स्ट्रेटेजिक उसका इंपॉर्टेंस हो गया, और कहीं ना कहीं maldives इतना सक्षम नहीं है कि वो सारे अपने स्फेयर्स के ऊपर कंट्रोल करे, यानी कि उसके उसके अंदर इतना कैपेबिलिटीज़ नहीं है कि वो आर्मी को डेवलप करे और उस आर्मी को डेवलप करने में वो उतना पैसा इन्वेस्ट करे। ऑलमोस्ट जो 90% जो maldives चलता है वो सिर्फ और सिर्फ टूरिज़्म के ऊपर ही चलता है, और उसके बाद लगभग 30 से लेके 35% जो टूरिस्ट maldives पहुंचते हैं वो भारत से ही रहते हैं। तो ये सारे जो फैक्ट्स है वो काफ़ी है ये समझने के लिए कि कहीं ना कहीं maldives भारत को इग्नोर नहीं कर सकता है। अगर वो चाहेगा तब भी वो इग्नोर नहीं कर सकता है। अगर हमें ये सुनाई पड़े या अगर हम ये पढ़ते हैं कि कुछ देशों के बीच में संबंध काफ़ी अच्छे हो रहे हैं, तो एक बात आप बाय डिफ़ॉल्ट समझ जाइए कि उन देशों के बीच में व्यापार होना शुरू हो गया। जहां तक बात किया जाए भारत और maldives के बारे में, तो भारत ने 400 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स का हम लोगों ने लोन एक्सटेंड किया है, और वो जो किया है वो करेंसी स्वैप के तहत किया है। करेंसी स्वैप क्या होता है? तो इसको अगर हम बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहें तो भारत ने लोन दिया है maldives को यूएस डॉलर्स में, और maldives जो उसका रीपेमेंट या जो इंटरेस्ट का पेमेंट करेगा वो अपने लोकल करेंसी में करेगा। इससे क्या हुआ कि maldives के पास जो अमेरिकन डॉलर्स का जो भी उनके पास रिजर्व है, वैसे तो उनके पास ना के बराबर ही रिजर्व है, लेकिन जो भी उनके पास रिजर्व है वो उनका रिजर्व खाली नहीं होगा।
और प्रेजेंट सिचुएशन ये है भारत का कि हमारे पास sufficient numbers of American dollars है। तो यहाँ पे क्या है कि maldives के भी जो फॉरेन रिजर्व है उसको नुकसान नहीं पहुँचेगा और भारत के पास भी सफिशिएंट नंबर्स ऑफ डॉलर्स है जहाँ पे भारत को भी कहीं से कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। तो हम लमसम ये समझ लें कि ये जो एक डील था या जो लोन एक्सटेंड किया गया भारत के द्वारा, ये भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट था या न्यूट्रल था और maldives के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट और न्यूट्रल था। इसके अलावा भी भारत और भी कुछ हाउसिंग प्रोजेक्ट्स में वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहा, जिस इन्वेस्टमेंट का जो ख्याल या जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट किया जाएगा वो एग्जिम बैंक के द्वारा किया जाएगा। तो यहाँ से एक सवाल दिमाग में आता है, तो क्या अब maldives चाइना से दूर जा रहा? तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चीज़ों को हमें बहुत ही फैक्ट और फिगर के बेसिस पे समझना पड़ेगा। जितना इन्वेस्टमेंट भारत कर रहा है शायद इससे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मॉल इससे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट चाइना कर रखा है maldives में। तो किसी भी तरीके से maldives ये नहीं चाहता है कि वो चाइना को नाराज़ करे या वो ये भी नहीं चाहता है कि वो भारत को नाराज़ करे। तो यहाँ पे जो है वो ये हमारा डिप्लोमेसी का काफ़ी बड़ा इंपॉर्टेंस हो जाएगा कि किसी भी तरीके से हमें maldives के ऊपर दोबारा से कंट्रोल करना है। जब मैं कंट्रोल कह रहा हूँ तो यहाँ बिल्कुल भी आप कॉलोनाइजेशन वाला आप कंसेप्ट या उस माइंडसेट को यहाँ पे मत लाइएगा, बल्कि भारत का जो कंट्रोल करने का मतलब होता है वो ये होता है कि किसी भी तरीके से हम सामने वाले देश को भी एक न्यूट्रल प्लेटफॉर्म या एक न्यूट्रल ग्राउंड दे जहाँ पे उसको भी ये ना लगे कि वो सफोकेटेड हो गया है। जहाँ तक बात किया जाए चाइना के डेट ट्रैप पॉलिसी के बारे में या जो चाइना लोन एक्सटेंड करता है उसके बारे में कहा जाता है कि ये सम अराउंड सात से लेकर दस परसेंट तक का रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करता है। और जहाँ तक बात किया जाए जो लोन भारत ने एक्सटेंड किया है under currency swap, currency swap जब भी इस तरीके का कोई भी लोन एक्सटेंड किया जाता है तो वहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो नॉर्मली कम ही रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है। तो ये सारे अगर आप पॉइंट्स को सामने रखेंगे और अगर चाइना जिस तरीके से maldives में इन्वेस्टमेंट कर रहा है और किया है तो आपको साफ समझ में आएगा कि नो डाउट जो चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट है वो लमसम भारत से अधिक इन्वेस्टमेंट होगा, लेकिन चाइना फिर उसी हिसाब से आपको सफोकेट भी करता है या आपको प्रेशराइज भी करता है, जो चीज़ भारत के केस में आपको कंप्लीट मिसिंग दिखेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.